So first of all sun in second house father को हेल्थ में इश्यूज कराएगा, ठीक है, फादर को हेल्थ इश्यूज कराएगा, but more prominently seventh house, पत्नी का स्वास्थ्य ज्यादा खराब कराता है। Sun in fourth house is like the twelve, बारह बजे रात का सूर्य, मतलब सूर्य तुम्हारे उस है नहीं, बहुत ज्यादा डिस्टेंस हो गया है काफी, सूर्य का डिस्टेंस हो गया तुमसे। तो जिस कुंडली में, अ, सूर्य चौथे घर में होगा उसका वो बोले कि दिया जो है कोई, अ, नॉर्थ डायरेक्शन में रखा हुआ होगा। ये बृहद प्रश्न होरा शास्त्र बता रही है, जब जन्म ले रहा है। सन इन फर्स्ट हाउस को वर्गो का प्रॉब्लम आएगा। वर्गो का प्रॉब्लम मतलब समझ लो कि इनको, अ, सर्वेंट लोग नहीं मिले, या सर्वेंट लोग आ तो जाएं लेकिन सब छोड़ के चले जाएं, ऐसे इश्यूज आना, क्योंकि बार बार ये गुस्सा कर देंगे, चिल्ला देंगे उसके ऊपर, और सर्वेंट वो है सर मेरे को काम ही नहीं करना आपके यहाँ पे, ऐसा इश्यू आना तुमको देखने को मिलेगा, ठीक है। बहुत सारा जब सन लगन पे होता है तो ऐसा व्यक्ति गुड मैनेजर है, good manager in the sense कि गुड मैनेजमेंट स्किल है, लेकिन क्रिएटिव, अ, काम भी करने के लिए ओरिएंटेड रहेगा, ठीक है। सन सेकेंड हाउस में, now sun second house is same as Leo in second house. Sun in second house same as Leo in second house. Now what, what can we bring? First of all mother का इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगा लाइफ में। सन सेकेंड हाउस में मदर का इंपॉर्टेंस बहुत है, मदर से बहुत क्लोज हो जाएंगे, इमोशनल हो जाएगा ऐसे व्यक्ति सन सेकेंड हाउस में, ठीक है। फैमिली इंपॉर्टेंट हो जाएगी, मतलब ऐसे व्यक्ति गृहस्थ जीवन को बहुत ज्यादा डॉम की तरफ प्रेरित रहेगा, ऐसा व्यक्ति फैमिली को बहुत वो करेगा, फैमिली का नाम रेपुटेशन अपने आप बढ़ता रहेगा, ठीक है। सत्य, लेकिन सत्य बोलना, सत्य बोलना, आवाज में अच्छा गुण होना, लेकिन साथ ही साथ फादर का रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आ जाएगा, या फिर किसी राजा का रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हो सकता है। मैंने कई बार देखा है सचिव, सेकेंड हाउस में सन है तो ऐसा व्यक्ति सचिव हो जाता है। सचिव समझते हो ना, जो प्रधान का सेकेंड, अ, वो होता है, जो केयर टेकर। तो बेसिकली आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी के हाउस में सन जा रहा है, so you will be taking care of either king, कोई राजा का आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हो, और you are taking responsibility of some, uh, like ना ऑर्गेनाइजेशन जो सन से ड्रिवन है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, ठीक है। इस प्रकार की चीजें आपके उसमें देखने को मिल सकती हैं। फादर का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने का मौका मिलता है, मतलब क्योंकि भाई मून का लगन है, फादर के लिए कर्म तो बनेगा बनेगा, ठीक है। सो एक वो एस्पेक्ट भी है। Now sun in second house जब होता है, सो ऐसा व्यक्ति वाणी से बहुत अच्छा होता है और शिक्षा के लिए काम करना पड़ता है, शिक्षा के लिए कुछ ना कुछ उसको देना पड़ेगा, किसी ना किसी का एजुकेशन उठाना पड़ेगा, ठीक है। बच्चों का जिम्मेदारी खूब लेता है ऐसा व्यक्ति, सेकेंड हाउस में सन होगा। अब सेकेंड हाउस में सन है ठीक है, सेकेंड हाउस में सन है तो यहाँ पे सन को एक प्रॉब्लम जरूर आ सकता है, वो है अगर ये गड़बड़ हुआ, कुछ भी मैलेफिक इफेक्ट आया ना सन के ऊपर, सीधा अल्कोहलिज्म पे डालता है, मतलब नशे का प्रॉब्लम सीधा करेगा, सीधा आपको भ्रमित करेगा दूसरे मार्गों में। इसलिए थोड़ा सा सतर्क रहना यहाँ पे जरूरी है, सन को अच्छा रखना जरूरी है जाता है, ठीक है। इसलिए फूड, जब भी सन यहाँ पे खराब होएगा फूड पे कंट्रोल जाएगा, फूड को ही ठीक करना पड़ेगा, ठीक है। भोजन पे बहुत वो रखना है, बहुत ज्यादा मिर्च मसाले वाला भोजन खाना शुरू किया, मिर्च मसाले इन द सेंस कि तमस यानी कि मीट, और ऐसा भोजन अगर शुरू कर दे सेकेंड हाउस में सन वाला व्यक्ति, यानी सेकेंड हाउस में जो अपने कुटुंब से, जैसे कि आपका ब्राह्मण कुल है, अपने कुटुंब से जैसे ही भोजन विपरीत करते हैं कि हमारे, तुम्हारे खानदान में कोई मांस नहीं खाता, मीट नहीं खाता, and you started it, now your sun is gonna bad, अब आपको प्रॉब्लम होगा। किस चीज का पहले प्रॉब्लम होगा? सन जैसे होना सबसे पहले तो बार बार किसी की जैसे जीभ कट जाती हो, अपने ही मुंह से जीभ कट हो जाता है, अल्सर का प्रॉब्लम हो जाना, जला देना, अंदर ही अंदर जला देना, ठीक है, ऐसी चीजों का प्रॉब्लम आ जाता है, बार बार जीभ कटती रहेगी, ऐसा इश्यूज होने लगता है। तो ये भी एक सन का सेकेंड हाउस में होने का है। But sun in second house, if you are taking care of good care of food, अपने कुटुंब के विपरीत नहीं जाते हैं, ठीक है, और उसको फॉलो करते हैं, then it will be behaving good only. और आपका बहुत सारा ऐसा होगा कि शक्ल से देखने में उनको, उनके अंदर कुछ भी नहीं होगा, लेकिन ये मुंह खोलेंगे ना तो तुमको सुनने में लगेगा हाँ ये कुछ इंटरेस्टिंग आदमी है, इसकी बात सुनते हैं, ऐसा हो जाता है, ठीक है। Then if you see second house sun को प्रॉब्लम क्या होगी, सन से देखो कि कौन से हाउसेस जा रहे हैं, सेवेंथ हाउस और ninth house.
Hmm.
So first of all sun in second house father को हेल्थ में इश्यूज कराएगा, ठीक है, फादर को हेल्थ इश्यूज कराएगा, but more prominently seventh house पत्नी का स्वास्थ्य ज्यादा खराब कराता है, पत्नी के स्वास्थ्य के लिए टेंशन देता है बार बार, ठीक है, क्योंकि पत्नी से सेवेंथ हाउस से देखो ना, सन एट्थ हाउस में, तो उसके कुंडली में कहीं ना कहीं कोई ऐसा प्लेनेट जरूर है जो गर्म प्लेनेट है, अग्नि वाला प्लेनेट है और अष्टम में बैठा है उसके,
हम्म।
तो इसलिए आपका सेवेंथ हाउस का प्रॉब्लम जरूर वो क्रिएट करके दे देता है सन इन सेकेंड हाउस में। तो आपको कहीं ना कहीं ऐसा देखने को मिला है सेकेंड हाउस में सन होगा, सो स्त्रियों से अपमान होना या स्त्रियों से कोई इश्यूज हो जाना, ये भी एक प्रोमिनेंट चीज देखने को मिल सकती है, ठीक है, इश्यूज हो जाना, या फिर पत्नी, स्त्रियों से इशू नहीं हो रहा है, पत्नी का स्वास्थ्य खराब है, पत्नी का हेल्थ इशू, मेडिकल में बहुत सारा पैसा जा रहा है, इश्यूज आ रहे हैं, ठीक है। रिलेशनशिप भी हो सकता है कि इट कुड बी कि you, you are more prominently, आप ना रिलेशनशिप अपने पत्नी को इज्जत ना देना, ये भी एक कारण हो जाता है। क्यों? क्योंकि पत्नी के भाव में अब सूर्य नहीं पड़ रहा, इज्जत का कारक सूर्य है, तो सेवेंथ हाउस से सूर्य दूर चला गया, तो आप उसकी बेइज्जती कर दो। याद रखना, सन जहां नहीं हो रहा है वहां पे बेइज्जती होने का प्रॉब्लम आ जाता है, इज्जत ना मिलना, ये भी एक प्रॉब्लम है, ठीक है। So that is what sun in second house can do, ठीक है, remedy will be to donate food. जहां पे सूर्य बैठा है वहां पे दान देना जरूरी है। फर्स्ट हाउस में सूर्य बैठा है तो शारीरिक दान देगा, लोग आपसे आपका समय मांगेंगे। सेकेंड हाउस में सूर्य बैठा है, लोग आपसे आपकी वाणी मांगेंगे, आप बात कर लो दो मिनट, ये बोलेंगे बस आप मेरे से बात कर लो, मेरा सेकंड हाउस में सन है सर, लोग मुझसे सर आप मेरे से बस बात कर लो दस मिनट, ठीक है। So that will be the thing. आपसे आपकी वाणी मांगेंगे, आपसे आपका भोजन नहीं है कुछ तो भोजन का दान, जो भी सन है जहां वहां पे आपको वो चीज मांगी जाएंगी। अभी मैं बताऊंगा कि कहां से ये मैं उठा रहा हूँ। Then sun in third house, sun in third house what will happen? Sun in third house is same as Leo in third house. अब दिस पर्सन कम्युनिकेशन एबिलिटी, हमेशा बात करते रहना, कुछ कुछ बोलते रहना, चुप ना रहना, all those qualities will kick in because he is a Gemini. Young दिखना, गुड लुक्स, यंग दिख दिखता रहेगा ऐसा व्यक्ति। थर्ड हाउस में जेमिनाई में हो, सन हो, तो ऐसा व्यक्ति अपनी उम्र से बहुत छोटा दिखता है, ठीक है। सिबलिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, सिबलिंग्स लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे ना, क्योंकि he is, he is totally like a Gemini person, ठीक है। His communication ability, his technology will be very advance, his presentation will skills will be very good, the way he will be presenting anything will be excellent, समझ रहे हो? So that is how all the features will come into Leo in sun in third house. अब सन इन थर्ड हाउस को फ्रेंड्स भी ऐसे देगा जो आपको बहुत उच्च पदाधिकारी होंगे, कहीं कहीं बहुत मेजर पोजीशंस होल्ड करते रहेंगे, ठीक है। सिबलिंग्स भी ऐसे देगा कि बहुत, अ, अच्छे उसमें पहुंचे हुए होंगे, चीजें होंगी। बट प्रॉब्लम किससे है? ससुराल से। ससुराल का बहुत ज्यादा चीजें सपोर्टेड नहीं रहेंगी, ठीक है। ससुराल का चीजें इश्यूज रहेंगी, ठीक है। ससुराल से इज्जत नहीं मिलेगा, ससुराल वाले बहुत ज्यादा आपको इज्जत नहीं दे सकते, ठीक है, वहां पे आपका वो चीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक नेगेटिव फैक्टर जरूर मिल सकता है। सडन चीजें हों लाइफ में, सडनली कुछ टैक्स कट जाए, क्योंकि एट हाउसेज ऑफ टैक्सेस, तो सडनली टैक्स लग गया, सडनली मॉनेटरी कुछ इश्यूज आ गए, ठीक है, मेडिकल पे अचानक कुछ खर्चा हो जाना, that is also this thing, ठीक है, that is also one prominent feature with sun in third house. Sun in third house क्या दान देना पड़ेगा बच्चों के लिए? छोटे छोटे चॉकलेट्स, छोटे छोटे डिक्शनरीज, बुक्स, ठीक है, जो बुक दान करते हुए मिल जाए तुमको सूर्य in third house, donation of literature, ठीक है, कोई भी गैजेट्स भी हो सकते हैं, it could be mobile phones, your tablet, somebody coming asking दीदी दीदी मेरा टैबलेट, आप यार अपना वाला टैबलेट मेरे को दे दो, हो सकता है। That is the sun in third house, वो दान देना पड़ जाए। And in general you will be seeing people who are into YouTube, public, वहां पे वो अपना प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, सब कुछ लाइक ना, सब उनका ओपन है, That is also sun in third house, क्योंकि वो दे रहे हैं अपना, उनका लिटरेचर पास ऑन कर रहे हैं, ठीक है। या कथा सुनाने वाले भी हो सकते हैं, दे आर लिखना कोई स्टोरी टेलिंग है, ये सब सारी चीजें। That is sun third house. Sun third house को बस अपने ससुराल वालों से बना के रखनी चाहिए, बहुत ज्यादा इज्जत की उम्मीद मत रखना, ठीक ठाक में ही काम चलाने लग, उतना काफी है, ठीक है। Sun in fourth house, now what will happen? Sun in fourth house is like the twelve, बारह बजे रात का सूर्य, मतलब सूर्य तुम्हारे उस है नहीं, बहुत ज्यादा डिस्टेंस हो गया है, काफी सूर्य का डिस्टेंस हो गया है तुमसे, ठीक है। First of all, so it will, first of all it will give you a lot of time self doubts कि मैं क्या कर सकता हूँ, क्या नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। लुक्स पे बार बार आना, सन इन फोर्थ हाउस बार बार लगता है कि मैं कुछ ठ-, ठीक नहीं दिख रही हूँ, कुछ मेरा ये आइल ज्यादा आ गया है ना, कई कई बार ऐसा लगेगा मेरे बाल इतने खराब क्यों दिए भगवान ने, ऐसा फीलिंग होना, ठीक है। कुछ ना कुछ वैसा लुक्स पे ला करके रख देना। फिर बार बार ऐसा व्यक्ति बहुत सारे सर्जरीज कराने की कुछ कोशिश करेगा, कुछ बदलवा लूं, कुछ और चीजें करा लूं, सन इन सेकेंड हाउस, फिर फोर्थ हाउस, क्योंकि कॉन्फिडेंस अभी कहाँ है, कॉन्फिडेंस नहीं है ना, स-, शरीर से कॉन्फिडेंस का लिंक दूर हो गया, तो ऐसा व्यक्ति को अपने ही लिए वो अपने ही जाल बुन लेता है, क्योंकि मन में, मन में सूर्य बैठा हुआ है। कॉन्फिडेंस कैसे आएगा? कॉन्फिडेंस आएगा जब ऐसा व्यक्ति जब समाज को देखेगा, देखेगा कि अरे मेरे से बदतर लोग, इनके पास तो हाथ भी नहीं, मेरे पास कम से कम दो हाथ तो हैं, सुंदरता की बात ही छोड़ दो, ठीक है। स-, सूर्य चौथे घर में जैसे जाता है, जब समाज के लिए करना शुरू करता है, जब बहुत सारे पब्लिक लोग को मिलता है कि बताओ मैं तो यहाँ पे अपने बालों को लेकर परेशान हूँ, इसकी तो बेचारे की आँखें ही फूट गई हैं, तब उसको रियलाइज होता है कि बाप रे बाप, then it start transforming sun in fourth house, ठीक है। तो sun in fourth house there will be fluctuation in confidence, कभी तो बहुत ही अपन बॉस है, टॉप ऑफ द वर्ल्ड है, फिर कभी तो एकदम ही हीन भावना आ जाएगी कि मैं तो जान ही रही थी कि मेरे बेड़ा गर्क है, सारी चीजें ऐसा। That is the fluctuation that will keep on coming in the confidence, ठीक है। और ये फ्लक्चुएशन एनर्जी लेवल में आएगा, फादर को कष्ट देगा, क्यों? क्योंकि भाई फादर्स के हाउस, फादर से सपोर्ट ना मिलना, फादर को कोई, फादर की तरफ से कोई चीज ना होना, ठीक है, क्योंकि sun in the fourth house है, फादर कहीं ना कहीं अनअवेलेबल है। जब आप पैदा हो रहे हो तो देख रहे हो ना सूर्य नहीं है, फादर नहीं होंगे। ये जन्म की स्टोरी भी यही होगी। अ, बृहत पराशर होरा शास्त्र ये कहती है कि अगर आपको ये देखना हो कि जन्म के समय में क्या क्या चीजें अवेलेबल थी, वहीं से मैंने बा-, वास्तु उठाया बहुत सारा कुछ कि जन्म के समय में दिया किधर जल रहा होगा, तो जिस कुंडली में, तो जिस कुंडली में, अ, सूर्य चौथे घर में होगा उसका वो बोले कि दिया जो है कोई, अ, नॉर्थ डायरेक्शन में रखा हुआ होगा। ये बृहत पराशर होरा शास्त्र बता रही है। जब जन्म ले रहा है व्यक्ति, जिस, जिस हॉस्पिटल में आप जन्म ले रहे हो उस टाइम पे लाइट कहाँ होगी, उस टाइम पे कौन सी मेड कहाँ पे होगी, ये वो सारा चीज का पोजीशन बताते हैं उसमें, ठीक है। सो बेसिकली उसमें बताते हैं कि सन इन फोर्थ हाउस है तो पिता दूर है, पिता is not in the hospital और ही समवेयर अवे ट्रैवलिंग और समथिंग डूइंग समथिंग, ठीक है। सो ये चीज आती है। अब।